हाई फ्रेंड्स अब सबका मेरी यूट्यूब चैनल में स्वागत है आज हम बात करेंगे मेरे आयाएम रांची के इंटर्व्यू की तो जब भी हम किसी इंटर्व्यू बैठते हैं तो इंटर्व्यूर का फर्स्ट कॉशन होता है तेल में अबाउट यूस है तो जिसमें हम जिसी की थोड़ा इंटरेस्टिंग लगे मैं आप सबको एक बात बता देना चाहता हूं कि यह आप पर डिपेंड करेगा कि आप इंटर्व्यू को अपने हिसाब से चलाना चाहते हैं या इंटर्व्यूर के इसाब से क्योंकि मेरा माझना यह है कि यदि आप इंटर्व्य अपने हिसाब से चलाएंगे तो आपके स्लेक्सेंट के जाला चांसेस हैं क्योंकि जब आप अपने हिसाब से चलाएंगे तो आपको पता है कि इंटर्व्यू क्या पूछेगा आज मैं आपको एक ट्रिंग बताऊंगा जिसमें आप अपने हिसाब से अपका इंटर्व्यू चला सकते हैं तो हम आगे बढ़ते हैं तो मैं आपको बताना चाहता हूं कि जैसे भी आपको कोई इंटर्विव और कोई और पूछे तो आप उसका honest answer दें आप ऐसे कुछ भी ना बताएं कि यो आपको नहीं आता है तो मैं आपको मेरा experience बताना चाहता हूं कि जैसे मैंने हैं तो आगे चलके मैंने उनको बता दिया था लेकिन उनने मुझसे question पूछा था हूबी में कि नारी सत्थी प्राणायम क्या होता है कैसे करते हैं तो मेरे मैं बांकी प्राणायम का पालवारतिया लूम बगयरा जानता था लेकिन मैं नारी सत्थी प्राणायम नहीं जानत भले आप नहीं करते हैं, लेकिन आप ऐसी चीजें पेस्जोस करें, जो आप उनका आएच्छा से दे सकते हैं, आप अपनी हसाब से यह इंटर्वियू को चलाना हो आप यह अपनी हिhero के चले चाहि אूज हम के आपने इंट्रो में कुछ आब और सकता है कि जब आपका इंट्रो एंट करें और इंट्रव्यूर को उसका नाम याद रहे जाए तो आप से उसके बारे में डिटेल रहे सकता है और इती ही आप एस कुछ चीज़ें नहीं करते हैं तो फिर इंंट्रव्यूर के साग सा है आप के साब से नहीं चलेगा और आप इंट्रो के बाद कि एंट्रेंट कर सकते हैं कि वाजलेूर यह यह γा वाजलेज्टो वाज्थ दून स्वाी अज़भीState c करने के लिए और उसका पहले से एम है तो मतलब आप कुछ भी बता सकते हैं कि जैसे मैं अपने आया इमनाची के एचा इंटर्विव के बार बनान चाहता हूं कि मैंने लास्ट में एक किया था कि वैसे की एचार का में रोल रहता है कि आप दो तीन लाइन में एड कर सकते हैं क्योंकि क्या होगा कि जब आप यह लाइन एड करेंगे लास्ट में तो इंटर्विव उनसे ही आप से नहीं सकता है कि हाव डिड्यू इस पार एंड एड एड है क्या होता है कि नॉर्मल बंदे तो इस पार कर सकते हैं किसी की है अज इंस पार है अज रहता है और है जब हम किसी इंटर्विव देते तो वो भी एचार्व एचार बंदा ही लेता है लेकिन एचार की हम रिस्पॉंसिलिटी देखें तो एचार ओनली मिलना पर हायर फायर और रिक्रूर्मेंट तक ही नहीं है एचार के बहुत सारे डाइवर्स रोल भी रहते हैं जैसे कि हम बात करें तो एचार का मैं रोल रहता है जैसे कि कोई और डेपार्टमेंट के लोग में या कोई भी दो एप्लॉई की पीच में लडाई जगड़ा हो रहा है तो एचार का काम है कि हाव टू मेक अफूट फूल इंवर्मेंट ओफ यूर ऑगनाईजीशन तो एचार का में काम है कि एप्लॉई को अच्छे से रखना क कोई कुछ भी लडाई ठगड़ा हो रहा है उसको अच्छे से सॉल्व करना और कुछ भी एप्लॉई के लिए जरूरत है उनको इसपार करना टाइम टाइम पर मॉटिवेट करना और जब भी उन्हें बढ़े तो उनकी सेलरी बढ़ाना और और हा और चेक ता पर्फॉमंस में सब्सक्रा एंपलॉई और उनकी संदेत की तूकर नथे बूप उनकी गारैक यह डाला है यह क्या हम पर ऊवक्रता है और जो冷 Warm को is रहता है भी तक सीमित नहीं बरें har brother 272 유 तो आप इंटर्वी में बता सकते हैं क्योंकि इंटर्वी में बहुत सारी चीज़ें आप से पूछ सकते हैं जैसे आपको एम पूछ सकते हैं लाइक ट्रीजिटि डिगरी आप रोज मीन से लेइस हाऊ ब्यूर्क रैच आपराइंट की रोज के बारें पाता होना चाहिए आपकोशें sigh तो आपको उनके बारे में भी पता करना पड़ेगा जब आप एचार के इंटर्व्यू देने जाते हैं तो आपको बहुत सारे लॉस रहते हैं कि आप कितना सेलरी रख सकते हैं क्या का रहते हैं तो आप एचार लो की जो आप पड़के जा सकते हैं और नेक्स्ट बात करें तो कंपनी क्योंकि बहुत सारे इंटर्व्यू में आपसे पूछेंगे कि एचार की पर्टिकुलर कौन कौन सी कंपनी हैं हमें ऐसे देखें तो एचार की जगवत सारे और पड़ती है क्योंकि एक और एंपलॉई से मिलके बना होता है और जहां एंपलॉई आते हैं आप हमें एक हार मेनेजर को रिक्रूट करना पड़ता है एक हार मेनेजर की जोबर पड़ती है तो बैसे तो पर्टिकुलर आप और आपसे भी पूछा सकता है कि आप कौन से एचार मेनेजर से इसपार होके आपके हमें एचार मेनेजर परसनालिटी से इसपार होके आपने एचार में जाना चूस किया तो ऐसे ही जब भी आपको इसी कोर्स में जाते हैं तो इसकी सारे डिटेल लेके जाएं तब आप इ पूछ आता है यहां जाता है आपका है इसे नार्मल कोश्चन रहते हैं और आपको इसे इंटर्वी तयारी कर रहा है तो फर्श्ट अपॉल आपको जो भी करेंट में चल रहा है करेंट अप्डियर्स उनसे आप टच रहा है डेली आप न्यूस्पेपर पढ़ें और जो भी सब्सक्राइब करें तो आप से पॉलिटिक्स के जो सेंटर पॉलिटिक्स है और जो इस्टेट पॉलिटिक्स है उसकी पूस्ते हैं सब्सक्राइब करें लोग सब्सक्राइब लोग सब्सक्राइब कि इस पूसक्ते हैं और यूपकर इस पूस्ते हैं तो आप से पूसकते हैं कि आपके स्टेट में कौन से टूरिस प्लेस हैं क्या है मतलब कौन-कौन से बिजेटिंग प्लेस हैं जो लोग भूम लूब आ सकते हैं तो यही नॉर्मल नॉर्मज चीज़ें रहती हैं जो आप में आपसे इंटर्वियू में पोच सकते हैं एचार इंटर्वियू में और आपसे आपसे रोल का पूछें कि एचार का में रोल क्या रहता है तो HR का main role रहता है कि जो different resources रहते हैं उनसे information collect करें और company को अच्छे बंदे higher करके दें और जब बंदें कंपनी में आ जाएं तो उनको training देने का काम भी HR manager करी रहता है और उनको time time पे inspire करने का भी रहता है और कहीं भी organization में कोई conflict हो जाएं कोई लड़ाई हो जाएं तो उसको solve करने का काम भी HR manager का ही रहता है और कहीं बात कह रहता है कि बहुत सारे जो important employee support आपके organization के लिए important employee है और वो छोड़के जा रहा है तो यह HR manager की duty रहती है कि उसको कैसे convince करें means convincing the people it's also the quality of the HR manager तो HR manager का यह भी काम रहता है कि जो अच्छे बंदे हैं उनको convince करें उनको organization में रखें उनकी problem solve करें और HR manager काम रहता है कि जो boss रहते हैं उन से और जो employee है उनके बीचे bonding करें है मतलब HR manager connector की तरह रहता है जो बहां पर भी नजर रखता है यहां पर भी नजर रखता है और HR manager किसी भी दो department के employee को transfer कर सकता है तर से उधर कर सकता है तो HR manager के बहुत सारे डिफरेंट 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 रोल है तो और HR manager अपनी के लिए बहुत ही important part है thank you so much अधि आपको मेरी वीडियो अच्छी लगे तो please like, share and subscribe thank you